आज हमारे साथ बिसे संबाद में IPS अजीत प्रताप सींह मौझूद है अजीत प्रताप सींह वैलकम तू इसमाइ डिजिटल प्रफॉर्म कैसे हैं अब तक की जर्नी कैसी रही है तो हजार बारा से लेके तो हजार बाइस स्टार्ट हो गया है जर्फी टूर्ल में टूर्स की कैसे सुलर अब स्टाट बीजिट में कि टूर्नी सुलर आ había वहाए्प इन हुपनस कि तो को प्रावश के प्रीजित प्रॉच टूर्ब सेंवे ने प्रीद्टेस्त पो मैं and the most important support came from my wife निहारिकादरबाथिन so from the support from family and the near and dear ones right from my village the journey till now has been very beautiful for me I have achieved several milestones in my life like cracking an IIT exam and completing the B.Tech degree in Electrical Engineering from IIT Kanpur then selection in Indian police service and of course I have completed the service 10 years of service till now the journey has been very beautiful for me till now I have achieved several milestones and awarded two times DGP DISC till now in my life it's good so Mr.Keytay Hai ki aap bhooti chhoti usse blong kar ke aai blessed se ye kisab se maana jai blessed se blong ke aap itne high uspe baitnne ki baad kaisa mahususe ba aak? कर दो कि कि अ कर दो कुटा नग झाय। है, कि पोप्रदाटी थी जड़ बनान, यहाज था प्राज प्राजाएं, हुझा आज अच्छा भाज़ मोगी दो आज थे प्राजना क लिए बट्र्देगार कि अगते थे प्राज़ को लिए प्राज़ पाटी में प्राजल, इन खिर यह ची यह एक समय है वह प्रहुम पीर सांब प्रहण और हम वह कमें लोग कॉर मेरे बाता है गाहती है हुआर हुख गज़ У homogeneous कि एम Split got हैं हए Cisco चाहिए ändig دन को है कि भी कि तायर बास अब पारेतर्ने क मैं एलो जब हां है भी ट्सकेया अबारेतर्ने खाता हो गारेतर्न Elle करेंना फोरे भी ठायर मेंने गेश फुरह और रसे लेना थे आर देक्तारतम है आपको तिरुप्रा कैटर मिला, आपको यूपीसी ब्लॉंग करते हैं कि तिरेंट मेस्वा क्या इस लोगता झार रूट मेस्वा यूपीसी ब्लॉंग के लूट मेस्वा के लिए अजिए टेल से ले रखीश इस वन मिल्युपीस एपको इस अनलोग की यूपीस इन प्ल्च इन इड़ करते हैं बेज़ प्रफोर्ड का वैंडी 창ृत्राइस कुछ नावां लुटराज ई रिप्राइस जा वहां है मैं दोन रिप्राइब की करें देख्ड़ इन रिप्रेड में बेख्ड़ प्रफोर नृट्रप्राइसा थे लोगली है लिटल बिट उप कुल्चुलर दिफरेंचेस और मोर इंपॉर्टन लिए कुल्चुलर दिफरेंचेस कम दो लाइज। इस बेंगॉली लाइज़ और उतवर इंदी नाइज़। हमारे विवर्स भी है ना जो वह हिंदी इंगली दोनों मिक्स हैं तो बीच बीच में कुसिस करिएगा हिंदी की टॉक करने की। यह तो आपकी जन्नी रही ऐसा कहा जाता है कि पुलिस को बहुत ही दवाब जिलना पड़ता है क्या ऐसा आपने तुर्पर अकेडमें याने के बाद महसूस किया। देखिए पुलिस की रिक्वाइर्मेंट्स जो हैं वह हम लोगं को तुरंती रियाक्ट करना पड़ता है अगर कोई incident होता है या कोई accident होता है तो पुलिस का जो पुलिस को delivery point of view से लोगं की expectation को deal करने के लिए तुरंती quickly response करना पड़ता है तो उस लिहार से यस, ऐसा भी का जाता है कि पॉलिटिकल प्रेशर भी भहत रहता है, पुलिस के पर, पुलिस के को, हमने एक एक एनलाइसिस किया रिपूर्ट में तेजार की थी तो उसमें तिरुपुरा का जो 2017 से पहले का आंकड़ा था वो बहुत जादा था बट अब हलके हलके कम होता रहा है क्या ऐसा सही है क्राइम के बारे में 17 और आपके वारे में मुझे फूल नॉलज नहीं है क्योंकि मैं एक जस्ट काइम ब्रांच देठा हूं यह तो ओर अपके साफ्ते अनलाइसिस किया हो मतब क्राइम कम हो रहा है क्या मेरे यसाब सो यह जो सुसायटी में लोग लेट नाइप जाते हैं अगला सवाल है कई यूवग और समाज के अलालग हिस्तों में पुलिस विवाग को लेकर तमाम निगेटिविटीज छविया है ऐसे लोगों को सत्य का कौन सा संदिश देना चाहेंगे जो पॉजिटिव की तरफ वो बढ़े देखे पुलीस जो जहां मैं काम कर रहा हूँ वहाँ पे हम लोग तुरंती रियक्ट करते हैं और तुरंती ही हम लोग जो जितना हो सकता है लोगों की काउंसलिंग करते हैं अगर कुछ इंसिडेंट है एक्सिडेंट हुआ है आप देखे कुछ लोग तो हमेशा ये बोलेंगे कि पुलीस ने ये काम नहीं किया उनको बताना चाहता हूँ कि हम लोग अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हैं लेकिन कहीं ना कि उनकी एक्सपेटेशन को अगरे मीट नहीं कर पाते हैं तो ये गाप बीच में आता है उनको भी ये समझना चाहिए लोगों को कि हम लोग तो अपना पूरा फूल 100% करी रहें लेकिन किसी क्रिमिनल को कुछ तुरंथी पकड़ लेना किसी को तुरंथी सिजा दिलबाफ आना ये सब एक डू प्रॉसेस है ये सब एक प्रॉसेस के तहट आ लिया है तो हम लोग कानून को फॉलू करते हैं हमेशा अग कानून के दारे में रहे के ही हम लोगों के expectation को meet करने की कोशिश करते हैं जैसा कि देखा गया social media से और social media platform की तरफ से और फिर लोगों की society की तरफ से कि उनके expectations तुरंथ आई हैं लोग तुरंट justice आते हैं लेकिन police तुरंट justice प्रोवाइड नहीं कर सकता है क्योंकि police तुर सिर्फ एक अंग है in the chain of whole justice delivery आप में जो बोला कि बस यही समझाना है लोग कैसे समझेंगे इसके लिए दिरे दिरे लोग के awareness भड़ेगी लोग यह समझेंगे कि police क्या कर सकती है awareness क्या कर सकती है हमारा system में और क्या-क्या हम कर सकते हैं और ऐसा नहीं कि police भी अपने आपको improvement इंप्रूब करने को कोशिश करती रहती है कि जहां 100% है वहां 100-2% कैसे दे सकते हैं by reducing a response time like हमारे हाँ जो यह bell 112 का system is reduced हुआ अगला सवाल है युवा बरत नौकरी से बहुत दूर भाग रहा है आप भी एक विवा है क्या संदेश है उनके लिए देखिए यह तो लोगों की अपनी अपनी personal choices है इस दुनिया नहीं जिस टाइब का उनको aspirations है अगर वो किसी भी setup service से अगर कम उनको satisfaction मिलता है तो उस नौकरी में आई है चाहे वो नौकरी tough हो चाहे वो नौकरी बहुत ही simple हो चाहे वो नौकरी knowledgeable knowledge based हो चाहे service based हो चाहे commercialization के open based हो तो यह होता अपनी choices की साथ से लोग अपने अपने जिन्दिगी में जिन्दिगी का चैन करते हैं अपने जीव का बांजिद करें तो इपेंट्स on the people कहते हैं लोगों की जहां में खतम होती है आप IPS बन गए कई लोग के कप्तान भी रहे हैं आप साइबर क्राम में हैं अभी भी आगे की कोई इच्छा है बनने की लाइफ में एक्सल करने का तो हमेशा इसकोप रहता है अभी तो हम सिर्फ जो दस साल का हमारा experience है उसमें करने के लिए भी बहुत कुछ है और आगे भी हम पुशिश करेंगे कि हमें जो हमारी policing है इसको कैसे टेक फ्रेंडली बनाया जाए और response टाइम को रिड्यूस किया जाए हमें सबसे ज्यादा सपोर्टिंग कॉल रहा है एक अब अपनी जीवन को किस से प्रेजित करते हैं इसे हमारे फादर को ने देखा तो उनकी लाइफ से मुझे बहुत ही मतलब बहुत प्रणा मिलती है जिस टाइप से उन्होंने कठी परिश्रम किया और कभी भी किसी चीच हमेशा उनके छेरे पर मुस्कान बन रही कितनी भी किताजी कोई मानती है कई पीडिवा फॉकस सिर्फ एक चीच पर नहीं करना चाहती है चाहती है कि यह भी मिल जाए यह भी मिल जाए मतलब आपने अपने पोस्ट को अपनी सर्विजिस को फोकस करके चली हैं उसको बड़ा करता पर अंदिश्टा के साथ निवाया है उन लोगों को क्या संदिश देना चाहेंगे देखें ये तो वही बात हुए कि आप अपने पैर जो है कई नौ में रखेंगें तो अपने पैर को एक से ज्यादा नौ में रखेंगे तो फिर चांसे हैं कि आप कहीं किसी एक फिल्ड में एकसल ना कर पाएं तो वाट आई वाट तो यूथ तो यूथ यूथ आप इस एरा in which we are living it's a era of specialization if you have a skill to a particular domain and if you do the specialization in that particular domain then your value always increases in the particular domain and people are working in that particular domain are looking for the people best people to make grand success in those domains so it's a era of specialization जैसे कि बता कि यह विशेष्टाओं का जो है जो हमारा जो इव चला इस ताइम यह एक ऐसा ही होगा जिसमें कि आपके पास जब तक की skill नहीं होगी उस domain को समानने के लिए तब तक आपकी जो उस domain value है वो नहीं रहेगी वो आप successful नहीं होगा है तो आप देखिए आपके क्या priorities है क्या aspirations है फिर आपको एक domain को चूज करिए एक field को चूज करिए उसमें आप काम करके देखिए वो आपको तो आप वी and to say that you should give a time to a particular field if you have chosen that field for work for next five years, for next six years if you don't like that field switch the field आप cybercrime मे भी हैं, social media पे आशकर बहुत ही जयादा crime चलने लागा है, उसको आप control कैसे करते हैं unless most of the people in our time is on social media like twitter, facebook and everything so I would like to request all people and would like to appeal to all people that they should not endorse the views of other people till the time they have a credible information about the post. वाट आप सीन पास्ट जो उन्हें देखा या विता कैसा लगता है लोग फटा-फट लाइप करते हैं लोग उसको शेर कर देते हैं बगर उसके सी करिए बड़े हुए बगर ऐसी मतलब है बगर उन्हें वेरिफाइग किया हुआ यह इसका क्या इंपक्ट सोसाइटी पर हो सक और बाकि जो क्रिमिल अक्टिविटीज है उसके वो तो हम लोग अपने टेक ट्रिवन सिस्टम से आइडिटिफाई करते हैं उनके अगेंस्ट में कानून के तहर एक्शन लिया जाता है रेट फायर है उसमें आपको सिर्फ एक सब्ग में जवाब देना है कुछ सवाल होगे आपके कुछ जवाब होगे कौन सा कैडर बेस्ट आपके साफचा गर्चूज किया है याद कोई एक हमारे साफचे सारे कैडर अच्छे है अब तक की जर्णी में सबसे ज़्यादा करीबी कौन रहा एक एक सब्ग में किसको मोटिवेटर मानते हैं पसंदीदा आपकी होवीज क्या है लेजर टाइम अगर इन फ्यूचर अगर यूपी दिल्ली या अधर कैडर मिला तो सेलेक्टिंग कौन सी रहेगी हमारे पांस एक काड़ बाच आप काड़ चेंज होने कि रहा चांचस नहीं है इन फ्यूचर को इन फ्यूचर को इन फ्यूचर को अच्छा करते रहें देखने कहा तक जाते हैं आपना इन कीम्ती समय दिया बहुत बहुत धन्वार लास्ट में क्या संदीश देना चाहेंगे हमारी वीवर्स रहें I would like to tell all the viewers that you should utilize your time in a very efficient manner time is very less you should focus on your skills and develop the skills which are there for you for a lifetime and those lifetime skills will fetch you a lot of good health good prosperity in the life I would like to thank you